नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एनसीईआरटी के लाइव इंटरैक्टिव सेशन में। मैं हूं सिमरन सिंह और आप सभी दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं ई विद्या के चैनल नंबर 9 के जरिए। इसके अलावा आप हमारे तमाम कार्यक्रम देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा यूट्यूब चैनल है NCERT OFFICIAL। और दर्शकों, इस आधे घंटे के लिए हम लेकर आए हैं Social Science का हमारा यह सत्र कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थियों के लिए। और यदि किसी और कक्षा के विद्यार्थी भी हमारे साथ जुड़े हैं, हमारे साथ संपर्क साधना चाहते हैं, तो एक कॉन्टैक्ट नंबर आप सभी की स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, 8800440559। इसके ज़रिए आप हमें कॉल कर सकते हैं, अपने सवाल, अपने सुझाव हमारे साथ साझा कर सकते हैं। और दर्शकों, यदि आप ईमेल आईडी के ज़रिए भी हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, अपने सवाल हमारे साथ साझा करना चाहते हैं, तो कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थियों के लिए हमारी आधिकारिक ईमेल आईडी आपकी स्क्रीन पर है, dth.class9@ciet.nic.in। तो चलिए आपको बताते हैं कि आज Social Science के इस सत्र में हम कौन सा विषय पढ़ने वाले हैं। आज हम पढ़ेंगे Causes of the rise of Nazis and Hitler in Germany। तो Hitler मुझे लगता है एक ऐसा नाम है जिससे आप सभी परिचित हैं, कहीं ना कहीं हमने ये सुना है, चाहे हिंदी के मुहावरों की बात करें या फिर हम अपने इतिहास हिस्ट्री की बात करें। तो इसी विषय पर और जानकारी आज हमारे साथ साझा करने के लिए स्टूडियो में मेहमान उपस्थित हैं। चलिए उनसे आपका परिचय कराते हैं। In the conversation we have with us doctor Kumari Rohini ma'am. नमस्कार मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस सत्र में।
नमस्कार।
Uh, ma'am is currently serving as assistant professor at Department of Education and Social Sciences from NCERT, New Delhi. Viewers, you all know the different mediums through which you can connect with us. So without further ado, let's begin the conversation. Try and understand more about this period, about Hitler and what were the possible reasons or the causes behind it. तो मैम, आज सबसे पहले चर्चा की शुरुआत से पहले मैं आपसे निवेदन करती हूँ कि जो हम आज सीखने वाले हैं, जो पढ़ने वाले हैं, संक्षिप्त रूप में हमारे दर्शकों को बताएं कि आज हम क्या जानेंगे।
हम आज सिमरन जानेंगे कि Hitler के विकास में, नाजी विचारधारा के उदय में किन-किन परिस्थितियों ने योगदान दिया, इस विषय में आज हम लोग जानेंगे।
हम्म
और चूँकि आप पहले ही बता चुकी हैं कि मेरा आज का टॉपिक है causes for the reason for the emergence of Hitler and Nazism in Germany.
हम्म बिल्कुल।
चलिए तो अब शुरू करते हैं कि सबसे पहले हम ये जानेंगे कि कोई भी विचारधारा, आइडियोलॉजी क्या होती है।
बिल्कुल। जी।
हाँ, तो ideology is a set of belief which could be political, social and cultural, जिस पर लोग या फिर कोई देश या कोई राजनीतिक दल हम्म, उसी विचार, किसी भी विचारधारा को फॉलो करके अपने प्लान ऑफ एक्शन बताते हैं।
हम्म
तो इसी को हम आइडियोलॉजी बोलते हैं। आइडियोलॉजी कई प्रकार की हो सकती है, हम सुनते भी हैं आए दिन, कम्युनिज्म, राइट विंग आइडियोलॉजी या फिर एक्सट्रीमिज़म और नाजिज़म, फासिज्म, ये सब हम आइडियोलॉजी सुनते रहते हैं।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म। एक्सट्रीमिज्म। बिल्कुल।
नाजिज़म नाइनटीन सेंचुरी में विश्व इतिहास की एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना थी।
जी।
Just after first world war हम इसका उदय देखते हैं और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर 1918 में ख़त्म होता है और just because of this ideology हम देखते हैं कि सिर्फ ठीक 20 साल के बाद एक द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो जाता है जिसमें इस आइडियोलॉजी की बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस वजह से हमें इस आइडियोलॉजी के बारे में और Hitler के बारे में जानना आवश्यक हो जाता है।
और अ, मैम इससे पहले हम आगे बढ़ें, क्योंकि हम विचारधारा यानी आइडियोलॉजी की बात कर रहे हैं, तो मेरा एक सवाल है इसी से जुड़ा हुआ। अ, उस समय जब हम देखते हैं उस पीरियड में उस देश में ए, एक अ, ख़ास तरह की आइडियोलॉजी जो थी वो बहुत प्रचलित थी, तो देश के क्या अन्य भागों में भी इसी तरह की विचारधारा थी, लोगों के मन में एक ऐसी ही सोच थी?
हम्म। हाँ, यदि आप जर्मनी में नाजिज़म देखते हैं तो इटली में आपको सेम विचारधारा मिलेगी फासिज्म की, और जापान में भी आपको हम्म, इसी प्रकार की विचारधारा मिलेगी जिसके अगुवा थे हिरोहितो और तोजो, और इटली में मुसोलिनी।
जी। जी। जी।
ठीक है,
यानी ये इतिहास कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है, सारे डॉट्स आर कनेक्टेड।
जुड़ा हुआ है। और इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि ये तीनों एक आइडियोलॉजी को फॉलो करते थे, तीनों ही कंट्रीज, और तीनों ही कंट्रीज साथ में सेकेंड वर्ल्ड वॉर की लड़ाई लड़े।
हम्म। अच्छा, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं।
Some features of Nazi ideology. As per Nazi ideology, there was a racial hierarchy and there was no equality between people.
Hmm.
Depending upon their uh, external features, all other colored people were placed in between. अर्थात कलर के हिसाब से इन्होंने एक हायरार्की कर रखी थी कि ज़्यादा गोरे लोग, रंग भेद आप कह सकते हैं इसे एक प्रकार का।
हम्म। रंग भेद के आधार पर।
Hitler borrowed his idea of racism from Herbert Spencer and Charles Darwin. As per arguments of Nazi, the weak should perish and strongest race should survive.
Hmm.
As per Nazis, Aryan race had to dominate the world, becomes stronger and retain its priority. Hitler's another ideology was the concept of living space or Lebensraum. Lebensraum जो है, मैंने इसको इसलिए बोल्ड में कर रखा है कि लेबेंसराम एक जर्मन टर्म है, जिसका अर्थ होता है कि आपके पास अब क्षेत्र की कमी है ये, और आप विस्तारवाद कीजिए, मतलब साम्राज्यवाद फैलाइए।
हम्म। हम्म।
और जर्मनी को Hitler ने एक दिशा दी कि किस और साम्राज्यवाद फैलाना है, तो ईस्ट के साइड, और ईस्ट के साइड रसिया था।
बिल्कुल।
ठीक है, आगे reason for the emergence of, हाँ हम पहले रीज़न पे आ जाते हैं। एडोल्फ Hitler तो जो था वो पैदा हुआ 20 अप्रैल 1889 ऑस्ट्रिया के एक छोटे से शहर में पैदा हुआ।
हम्म।
वो ऑस्ट्रिया के साइड से ही लड़ा युद्ध, लेकिन जब जर्मनी युद्ध हारा तो उसके बाद जर्मनी में कुछ ऐसी परिस्थितियाँ बनी जिसने Hitler को वहाँ का रूलर बनाने में योगदान दिया।
हम्म। Led to the rise of Hitler.
हाँ, led to the rise of Hitler. क्या क्या थी वो परिस्थितियाँ? सबसे पहली थी कि Versailles treaty and failure of Weimar Republic in Germany.
Hmm.
Actually Simran, हुआ ऐसा कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी हारने लगा तो अमेरिकन प्रेसिडेंट वुड्रो विल्सन ने वहाँ पे के सहयोग से या उनके प्रेरणा से कह लीजिए एक रिपब्लिक की स्थापना हुई।
जी। हम्म। जी।
और क्योंकि वहाँ का जो किंग था, जर्मन किंग था, वो देश छोड़ के चला गया।
हम्म।
जब देश छोड़ के चला गया तो और वाइमर रिपब्लिक, चूँकि इस रिपब्लिक की स्थापना वाइमर नाम के एक जगह पर हुई थी, इसलिए इस, इस गणतंत्र का नाम पड़ा वाइमर गणतंत्र।
हम्म।
हम्म, तो वाइमर गणतंत्र ने ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में सरेंडर किया था और इसी ने वर्साई की ट्रीटी पे साइन की थी।
हम्म।
वर्साई की जो ट्रीटी थी जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद हुई थी, कहने को तो ये पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस में हुई थी, किंतु हाँ ये इसने जर्मनी को बहुत हाँ नीचा दिखाने की बहुत कोशिश की, पददलित करने की कोशिश की।
हम्म। हम्म।
किस प्रकार से? उसके लगभग सारे उपनिवेश छीन लिए गए।
हम्म।
हम्म, ना सिर्फ उपनिवेश छीन लिए गए, Germany lost its ten percent of population, its own population and thirteen percent of its own territory.
hmm.
Alsace Lorraine का प्रदेश चला गया, राइनलैंड का प्रदेश चला गया, रूर का प्रदेश चला गया इसके हाथ से।
हम्म।
और रूर का प्रदेश जो था वो कोयल नेचुरल रिसोर्सेज से बड़ा रिच था। तो इन सबों ने जर्मनी पे बहुत ही बैड इम्पैक्ट डाला।
हम्म।
प्लस युद्ध के लिए सभी जिम्मेदार थे, सारे देश चाहते थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले कि हमारे हमें ज़्यादा से ज़्यादा हमारी साम्राज्यवादी शक्ति फैले और हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्रों की का लाभ हो।
जी।
इसी पे हाँ, लालच में सारे देशों ने पार्टिसिपेट किया था। लेकिन वर्साई की संधि में सिर्फ और सिर्फ जर्मनी और उसके जो मित्र देश थे उसको जिम्मेदार ठहराया गया कि वो लोग वॉर परपिट्रेट करने के स्टार्ट करने के हाँ रीज़न थे और टूल थे।
हम्म। रीजंस थे।
हाँ, और जर्मनी पे सबसे पहले छः बिलियन डॉलर और उसके बाद इस राशि को और ज़्यादा बढ़ा दिया गया कि युद्ध क्षतिपूर्ति दिया जाएगा।
हम्म। हम्म।
और युद्ध क्षतिपूर्ति नहीं देने पर डॉनजिंग का बंदरगाह और भी बहुत सारी प्रदेश छीन लिए गए।
हम्म।
तो वाइमर रिपब्लिक, एक तो जर्मनी में कभी रिपब्लिक रहा नहीं था और वाइमर रिपब्लिक ने इस ट्रीटी पे साइन किया था, तो कहीं ना कहीं जर्मन जनता वाइमर रिपब्लिक से बहुत घृणा करती थी कि उन्होंने नेशन प्राइड को सेक्रीफाइस किया है इस चीज़ के लिए।
हुँ। जी।
और सेकंड बात थी कि वाइमर रिपब्लिक खुद भी उन, उसने कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा बनाया था कि अनस्टेबिलिटी इंस्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा हो गई जर्मनी में।
हुँ।
एक प्रोपोर्शन रिप्रेजेंटेशन होता है, प्रोपोर्शन प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का एक मैंने टर्म यहाँ पे लिखा है, उसने चुनाव का ये तरीका अपना लिया।
जी। हुँ।
उसमें होता है कि उसने कभी भी जर्मनी में एक स्थायी गवर्नमेंट फॉर्म नहीं करने दिया इस चुनाव की इस प्रक्रिया ने।
हुँ।
जैसे भारत में फर्स्ट पास्ट द पोस्ट अपनाया जाता है, लेकिन जर्मनी में प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन को अपनाया गया।
जी।
इसका अर्थ था कि जैसे कि दो चार दल हैं ए बी सी डी, वो किसी एक हाँ, क्षेत्र विशेष में चुनाव लड़ते हैं।
हुँ।
अब उन्हें जितना परसेंट वोट मिलेगा, जैसे ए को फोर्टी परसेंट मिल गया और किसी क्षेत्र में सौ सीट है तो उसको चालीस हाँ, सीट दे दिया जाएगा। यदि ट्वेंटी परसेंट बी को मिला तो ट्वेंटी परसेंट, हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी सीट्स बी को दे दिया जाएगा। और डी को यदि दो परसेंट मिलते हैं वोट तो उसे दो सीट दे दिया जाएगा। तो परिणाम ये निकला कि हर दलों की बाढ़ आ गई और हर दल के पास कुछ ना कुछ सीट था,
हुँ। यानी बहुत सारी ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं इमर्ज हो गई उस दौरान।
मर्ज हो गई उस दौरान और सबके पास अपने अपने सीट्स थे।
हुँ।
तो एक दल का बहुमत मिल पाना बहुत लगभग ना नामुमकिन हो गया।
हुँ।
और अपने छोटे से जीवन काल में इसी वजह से वाइमर रिपब्लिक ने बीस कैबिनेट बदले, बीस कैबिनेट, और आप उसका मोर और लेस उसका एवरेज लगाइएगा तो मोर और लेस निकलेगा two thirty nine days only
यानी अ, केवल 239 डेज़ में ही 20 कैबिनेट जो है अच्छा इतनी ज़्यादा जो है अस्थायी रूप से उनकी व्यवस्था और गवर्नमेंट।
के में ही गवर्नमेंट चेंज हो रहे हैं। हम्म, अस्थाई हो गई। हम्म। एक तो जर्मनी के लिए बिल्कुल नई बात थी कि रिपब्लिक की स्थापना हुई है और उससे पहले उसके बाद ऐसा एक्सपीरियंस मिल रहा है।
बिल्कुल। हुँ।
प्लस जर्मनी की इकॉनमी ख़त्म हो चुकी थी। जर्मनी का यूरोप को ही बहुत बुरे तरीके से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ने हिट किया था फाइनेंशियली।
अ, मैम जी, जब हम हिटलर की बात करते हैं ना तो हिटलर के साथ एक शब्द जुड़ा होता है, डिक्टेटरशिप कहते हैं उसे और हिटलर को कहते हैं कि वो डिक्टेटर था।
हम्म,
लेकिन जैसा कि आपने बताया अ, ये ऐसा सुनने में लगता है कि लोकतांत्रिक रूप से जो है वो चुनाव हुए, सबको लोगों को भी मौका मिला होगा।
हाँ हाँ हाँ, चुनने का।
तो डेमोक्रेसी, डिक्टेटरशिप दोनों ही अलग हैं। तो हिटलर को फिर ऐसे में डिक्टेटर क्यों कहा जाता है?
हम्म। क्योंकि जब वो डेमोक्रेटली इलेक्ट होकर आया सिमरन, हम्म, तो उसके बाद उसने डेमोक्रेसी को बिल्कुल अपसाइड डाउन पर चेंज कर दिया।
हुँ। अच्छा। हुँ।
इसी वजह से उसने अपने जो भी विरोधी थे उनको एलिमिनेट करना चालू कर दिया।
हुँ।
हम्म, उसने मीडिया पे प्रतिबंध लगा दिया। मीडिया सिर्फ उसकी तारीफ कर सकते थे, उसके विरोध में कुछ नहीं लिख सकते थे।
हुँ।
जो भी विरोधी थे कंसंट्रेशन कैंप में उन्हें डाल दिया गया। तो हाँ, और हिटलर के कंसंट्रेशन कैंप के बारे में तो हम सभी ने सुना ही है।
बिल्कुल।
हाँ, तो इसी वजह से हाँ हिटलर को, क्योंकि उसने वो लोकतांत्रिक तरीके से चुन के आया, ये बात सही है, लेकिन उसने फिर लोकतंत्र में के सीमाओं में वो रहा नहीं,
हुँ। हुँ, यानी लोकतंत्र के तहत जो हमें अन्य अधिकार मिलते हैं, उन्हें समाप्त करने की कोशिश की।
उन्हें समाप्त कर दिया उसने, इसी कारण से।
जी।
ठीक है, आगे चले।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ठीक है। <laughs> वाइमर रिपब्लिक, तो जर्मन जनता इस रिपब्लिक से और इतने ज़्यादा चुनाव होने से थक चुकी थी, परेशान हो चुकी थी।
हुँ।
वो एक ऐसा ऑप्शन चुन रही थी कि जिसमें कुछ स्टेबिलिटी हो, ताकि बार बार चुनाव ना हो, क्योंकि बार बार चुनाव होना वो एक राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था पे एक बहुत बड़ा बोझ भी है।
जी। हुँ।
हम्म तो जर्मन जनता की स्टेबिलिटी चाहती थी और हिटलर ने वो प्रोवाइड करवाया। लेकिन तब भी आप बिलीव करेंगे कि 1932 में जब प्रेसिडेंट हिंडनबर्ग के अगेंस्ट हिटलर चुनाव लड़ा था तो वो हार गया था।
ओह!
<laughs> लेकिन उसके बाद भी हाँ उसे वहाँ का चांसलर, क्योंकि उसकी पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ गई थी, because he is the second most popular person of Germany that time after President Hindenburg.
हुँ।
तो हिंडनबर्ग ने उनको इनवाइट किया कि आप आके गवर्नमेंट में फॉर्म कीजिए।
अच्छा, यानी इतनी लोकप्रियता थी कि चुनाव हारने के बाद भी हिटलर को ये मौका दिया गया कि एक पद पर वो रहकर वो बिल्कुल कार्य करें।
हाँ, मौका दिया गया पद पे रह करके अरे करें।
तो मुझे लगता है कि इतिहास के ये जो अलग-अलग आयाम हैं, ये बहुत ही दिलचस्प हैं और ये बहुत महत्वपूर्ण भी हैं।
हम्म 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 हम्म।
इनके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है हमारे सभी विद्यार्थियों के लिए।
दूसरा मैं हाँ आ रही हूँ कि social structure of Germany. Germany का जो सोशल स्ट्रक्चर था हम्म, वो बहुत नाजीवाद को सपोर्ट करने के लिए उस समय बड़ा फर्टाइल था, क्योंकि जर्मन, हमने बारबेरिक इन्वेजन के टाइम से देखा है कि जर्मन जो थे वो लड़ाकू कौम थे।
हुँ। जी।
उनके लिए युद्ध में पार्टिसिपेट करना, युद्ध में शहीद होना, ये सब Matter of pride था।
Matter of pride.
हम्म, मिराबो ने एक बार उनके लिए कहा भी था कि जर्मनी जो है, जर्मन जनता वो एक आर्मी की तरह है।
हुँ।
हम्म, और इनके लिए युद्ध करना एक राष्ट्रीय उद्योग है, नेशनल प्रोफेशन है इन लोगों का युद्ध करना।
हुँ।
हम्म, तो युद्ध करने का, लेकिन यहाँ पर हुआ कि एक तो वो हार गए, उन्हें इतना नीचा दिखाया गया वर्साई की ट्रीटी में, और प्लस वाइमर रिपब्लिक ने कभी भी सैन्य रूप से दोबारा खड़ा करने की जर्मनी को कोशिश नहीं की।
हम्म।
वर्साई ट्रीटी में जर्मनी की जो पैदल सेना होती है, आर्मी, वो एक लाख पे रिड्यूस कर दी थी और नेवी बिल्कुल डिमोलिश कर दी। तो लोगों को लगा कि एक तो इतने पॉपुलेशन है और सिर्फ एक लाख की भी, एक लाख की आर्मी, हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसमें भर्ती होना चाहते थे।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जब Hitler आया, he came with his idea, his own idea कि उसने अपना दल बनाया, उसने एक स्टॉर्म ट्रूपर, जिसे आप लोग ब्राउन शर्ट भी कहते हैं, आप लोग ने सुना भी होगा ब्राउन शर्ट के बारे में, तो उसने अपना एक दल बनाया और उसने आ, आने के मतलब अपनी स्पीचेस में कहा कि यदि वो आएगा तो हम्म, ये आर्मी से पे जो लगे सारे सैंक्शन हैं उसे हटा लेगा, हम्म, और मतलब वो वर्साई ट्रीटी को ही ख़त्म कर देगा, ऐसा उन्होंने स्पीचेस में कहा।
hmm. जी। हम्म।
तो इस वजह से लोगों में काफ़ी ढांढस बंधा, काफ़ी साहस आया कि इसे चुना जा सकता है।
और लोग पहले ही जो ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स थी उसके खिलाफ थे। हम्म।
हम्म हम्म। फिर उसके बाद मैंने Hitler का क्या एक कैरिस्मेटिक कैरेक्टर भी था, फीचर भी था। वो जब बोलता था तो लोगों को बड़ा अपीलिंग लगता था कि हम्म, कि हाँ ये हमारी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है, because he understood the problem of common man, common people.
hmm.
और उसने अपने हाव, चलने के हाव भाव, अपने उठने बैठने के तरीकों को, हर चीज़ को उसने कॉमन जनता से इतना ढाल लिया, इतना जोड़ लिया, और वो ऐसी बातें करता था कि जो लोगों के एक नेशन जो कि किसी टाइम ग्रेट था, लेकिन फिर उसके बाद उसे हाँ नीचा दिखाया गया, तो उस टाइप के लोगों का जिनका सेल्फ कॉन्फिडेंस थोड़ा टूट गया है, उनको काफ़ी अपीलिंग कर सकता था वो।
हम्म। हम्म।
वो काफ़ी साहस देता था कि नहीं हम फिर से ठीक हो सकते हैं, और ठीक होने का रोड मैप भी बताता था।
हम्म।
उसकी तीन रैलियां काफ़ी फेमस है, हम्म, जिसमें मैं आगे स्लाइड में आपको दिखलाऊंगी भी। सबसे पहला है म्यूनिख, दूसरा है वाइमर रैली और तीसरा है न्यूरमबर्ग रैली।
हम्म।
न्यूरमबर्ग रैली में तो आप देखिएगा थाउजेंड्स ऑफ लोग आए हैं। हम्म, चलिए, हम्म, Hitler के उदय के हाँ कारणों में एक कारण सबसे बड़ा ग्रेट डिप्रेशन भी रहा।
हम्म।
ग्रेट डिप्रेशन का अर्थ है विश्वव्यापी आर्थिक, इसे डिप्रेशन को <laughs> नेगेटिव सेंस में ना लिया जाए, यहाँ पे ग्रेट डिप्रेशन का अर्थ है हम्म, कि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हम्म, ये अमेरिका के वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज से शुरू हुई थी ये, कि उस दिन अमेरिका के 24 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस के दिन हम्म, पूरा धरधरा के शेयर मार्केट गिर गया और इस इसका विश्वव्यापी असर सारे देशों पे पड़ा, हम्म, जिसमें कि जर्मनी भी हाँ एक हाँ देश था।
हम्म। हम्म। जी।
फिर उसके बाद How Hitler captured the power. सबसे पहले 1923 में बियर हॉल हाँ, पोश हुआ था। हाँ, उन्होंने ही tried to capture the power but कर नहीं पाए और उन्होंने जेल उनको जेल में भेज दिया गया।
हम्म।
हम्म, एक साल जेल में रहे हैं राजद्रोह के आरोप में। लेकिन और आप यहीं पे वाइमर गणतंत्र की विफलता देखेंगे शासन की, कि राजद्रोह के आरोप में जो व्यक्ति जेल गया है उसे मात्र एक वर्ष में छोड़ दिया गया। तो जब वो निकला तो वो उसने उसी समय एक साल में अपनी किताब लिखी थी मेन कैम्प मेरा संघर्ष।
हम्म।
हम्म, और उसी किताब में वो पूरे आइडिया के साथ आया कि उसे क्या क्या कैसे कैसे जर्मनी के लिए करना है। हम्म, तो वो आया, उसने 1928 में हाँ सबसे पहले इलेक्शन में भाग लिया, तो टू परसेंट वोट मिले और मात्र अठारह सीट्स मिली। हाँ, फिर उसके बाद हाँ, धीरे धीरे ग्रेजुअली आप देखिएगा 1933 के इलेक्शन तक आते आते उसने अपनी सीट्स को बढ़ा के 260 कर लिया।
हम्म।
और 260 करने के साथ ही हम्म, जब उसे उसे चांसलर बनने के लिए आमंत्रित किया गया और चांसलर बनने के साथ उसने सबसे पहला जो एक्ट पास करवाया
तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है जो हमारे दर्शकों के साथ साझा की जा रही है।
वो इना वो इनेबलिंग एक्ट पास करवाया। इनेबलिंग एक्ट में उसे सर्वोसर्वा बना दिया गया राष्ट्रपति को साइडलाइन करके, और इनेबलिंग एक्ट में कहा गया कि वो प्रेस पे, इकॉनमी पे, हर चीज़ पे सैंक्शन लगा सकता है।
हम्म।
मैं यहाँ पे मैप ऑफ जर्मनी में मैं दिखाना चाहती हूँ कि 1933 तक पूरा ये एरिया,
हम्म।
पूरा ये एरिया जर्मन्स के कंट्रोल में आ गया था और ये पूरा फासिज्म के कंट्रोल में ये एरिया।
हम्म।
न्यूरमबर्ग रैली एंड लोग कितने पेशेंसली खड़े हैं और कितने डिसिप्लिन के साथ खड़े हैं, आप देख सकते हैं फोर फाइव क्यूज़ में। Hitler विद प्रेसिडेंट हिंड, ये तब की फ़ोटो है जब वो अपना ओथ लेने जा रहे हैं एज चांसलर।
हम्म।
कंसंट्रेशन कैंप नाजियों से के बहुत ही जुड़ा हुआ है कंसंट्रेशन कैंप, जिसमें और सिर्फ ज्यूइश नहीं गए थे, कम्युनिस्ट, पोलैंड के नागरिक, जिप्सीज, इवन कम्युनिस्ट पहले थे जिनको कंसंट्रेशन कैंप भेजा गया था।
हम्म। अ, ये भी आपसे इस तहत मैं जानना चाहूँगी कि हिटलर जो था वो साम्यवाद या फिर कम्युनिज्म के इतने खिलाफ क्यों था?
बिकॉज वो रेसिज्म में बिलीव कर रहा है, अपार्थिज्म में बिलीव कर रहा है, नस्ल भेद में, रंग भेद में।
हम्म।
और communism talks about the equality of people.
जी।
इसीलिए वो कहता था कि नहीं, लोग समान पैदा ही नहीं हो सकते।
हम्म।
दो, एक ही माता की दो संतानें, उनके साफ साफ उनका स्टेटमेंट है कि एक ही माता की जब दो संतानें एक जैसी नहीं पैदा होती तो लोग इक्वल कैसे हो सकते हैं।
बिल्कुल, जैसा कि आपने बताया अभी कि चार्ल्स डार्विन की थियोरी से भी वो प्रभावित थे। और मैम, चर्चा में केवल 2 से 3 मिनट हमारे पास यहाँ पर शेष है।
सर्वाइवल ऑफ the
मैं चाहूँगी कि बहुत ही संक्षिप्त रूप से आप इसे विराम दें।
हाँ, मैं कुछ बच्चों के लिए एक्टिविटीज़ देना चाहूँगी कि ये एक बहुत ही फेमस फिल्म स्टार है जिन्होंने एक, एक सरकास्टिक मूवी बनाई है, बनाई थी Hitler के ऊपर।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
And surprisingly both were Hitler and this man, both both are born in the same year. <laughs> तो बच्चे बता सकते हैं कि इस फिल्म, फेमस फिल्म स्टार का नाम क्या है।
जी।
नाजी जर्मनी पे हम बेस्ड मैं दो फिल्में सजेस्ट करना चाहूँगी, the boys, the boy in the striped pyjama and Schindler's List.
हाँ, शिंडलर्स लिस्ट तो मैंने भी देखी है।
आपने भी देखी है उसे।
<laughs>
ऑस्कर ज्यूरी ने इस सेंचुरी की सबसे इमोशनल मूवीज़ में, मूवी पे फर्स्ट नंबर पे रखा है।
हम्म।
तो ये है मेरा।
जी मैम, और मैम बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपने साझा की। इतिहास के लिहाज से ये पाठ और भी ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है, क्योंकि जब हम विश्व इतिहास की बात करते हैं तो ये बहुत ज़रूरी है कि विश्व में पहले क्या हुआ है, क्योंकि मुझे लगता है कि जो हमारे पास्ट के डिसीजंस होते हैं वो भी कहीं ना कहीं हमारे फ्यूचर को भी इफ़ेक्ट करते हैं, इसलिए जानना बहुत ज़रूरी है। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस पाठ को आपने और ज़्यादा इंटरेस्टिंग तरीके से हमारे दर्शकों के सामने पेश किया, उसके लिए आपका धन्यवाद।
Thank you, thank you Simran.
जितने भी दर्शक आज हमारे साथ जुड़े हुए थे Social Science के इस सत्र में, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। इससे पहले कि इस सत्र को यहीं विराम दें, एक विशेष जानकारी आप सभी के लिए। जैसा कि आप सब जानते हैं कि शैक्षणिक सत्र 2023 से 2024 के लिए NCERT की विभिन्न पाठ्यपुस्तकें पूरे देश में उपलब्ध हैं। आप इन्हें खरीद सकते हैं NCERT के अलग-अलग सेल्स काउंटर से, जो फिलहाल नई दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु, कोलकाता और गुवाहाटी में स्थित हैं। इसके अतिरिक्त आप ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस करना चाहें तो वो भी संभव है और अधिक विस्तार से जानकारी प्राप्त करने के लिए NCERT की आधिकारिक वेबसाइट को ज़रूर एक्सप्लोर कीजिए। वेबसाइट का लिंक आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। और दर्शकों, आप सब कहीं मत जाइएगा, क्योंकि Social Science के अपने सत्र को तो हम यहीं समाप्त कर रहे हैं, पर कुछ ही समय में हम गणित यानी मैथमेटिक्स का एक सत्र लेकर आएँगे कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थियों के लिए, और यूक्लिड ज्योमेट्री जो है वो हमारा टॉपिक रहेगा। तो देखते रहिए ई विद्या चैनल्स और बने रहिए NCERT OFFICIAL के साथ। कुछ ही क्षणों में हम फिर से हाजिर होंगे। नमस्कार।